एक टीनेजर को सूपर पावर मेल दिया जिससे ओख खुद जो फील करता है यहीं दूसरों को भी फील करा सकता है अब क्या इस पावर की रिस्पोंसिबिलिटी को सही से समझ पाएगा यह हम आज क्या हमारी मुवी देखेंगे अगर आपको वीडियो चलगता है तो ब्लीज से लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा अब बीना किसी दरीके एक्स्पेनेशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हम एक बुड़े आदमी को एक ग्रेव को विजिट करता है देख सकते हैं वो एक इंडियन लैंड पर कुछ रिचुल कर रहा था यहाँ पर अपना एक्स्पेरिमेंट कंडग करने के बाद अचानक से उसे जोर सा छटका आता है वो दूर जाकर नीजे गिर गया जब उठा तब वो रियलाइस करता है कि उसे पावर मिल चुकी है इस ग्रेव में जिस भी आदमी को गाड़ा गया था उसमें जो पावर थी अभी इस वो आया हुआ था तो क्लास के बाहर उसे उसके क्लासमेट मिले वो उसे हमेशा थ्रैश बॉय बुलाया करते हैं वो उसे बुली कर रहे थे तभी केली की बचपन की फ्रेंड जिसका नाम है डॉमनिक ये उसे बचाने के लिए आ जाती है उस लड़कों को उसने स्टॉप कि पर फिर लड़के डॉमनिक के पीछे लगे केली डॉमनिक को बचाने की कुशिश करता है पर लड़के फिर और भी ज़्यादा खुसा हो गए थे वो फिर उसे उठाते हैं और कच्रे के डब्बे में डाल देते हैं तभी शौप और लेडी वहाँ पर आके और सब लोगों क था और अपनी गाड़ी पर और कच्रा नहीं चाहती थी इनके जाने के बाद केली फिर दूसरे शर्ट निकाल कर पहन लेता है क्योंकि यह सब हमेशे उसके साथ होता रहता था वो जब स्कुल में पहुचा तो उन लड़कों की उसे कच्रे में डालने की वीडियो यह ऑल्र नहीं है घराकर डॉमनिक से भी उसकी मदर ने बात की थी एक्च्वल में डॉमनिक और जो लड़का केली को बुली कर रहा था जिसका नाम था नेलसन यह दोना एक दूसरे को डेट कर रहे थे पर अब डॉमनिक नेलसन को डेट नहीं करने वाली क्योंकि उसे इस तरीके से क करने का काम उसका था नेक्सिन में देखते हैं कि केली की इस तरीके की खाने की आदोति की वज़े से वो बीमार पढ़ने लग गया था उसकी मदर ने डॉक्टर को बुला है डॉक्टर कहते हैं मुझे लगता है कि साइकोलोजी कल घर में कोई भी आदमी नहीं है शायद इसी पावर है मैं आप सब को हिल कर सकता हो एक ओल लेडी थी जो सही से चल नहीं सकती थी उसका पैर बहुत ही जादा दुखता था फ्लूगर के पास आए और फ्लूगर ने उसका पेन पुरा खीच लिया सब लोग उसकी वावा करने लग गया यह बरनी से सब देख रही थी उस मेरी एंसिस्टर्स की है फ्लूगर ने कहा कि मुझे एकदम अमेजिंग लग रहा है मैं कभी भी इस पावर को नहीं दूँगा इसके बाद वो केली के पास आ जाता है उसने जैसे ही केली को हाथ लगा तो उसका सारा पेन उसे महसुस होने लग जाता है वो जारा बातरूम गया और उसने कुछ ड्रिंक कर लिया इस ड्रिंक में रेड एल्क ने कुछ मिला हुआ था जैसे उसने फिर से केली को टच किया तो अच्छानक से बहुत जल्द हो जाती है वो जब केली का फिर से चेह तो उसमें कुछ भी बर्न विग रहा नहीं था इसका मतलब है वो खुद जल्दी जल्दी हील होने लग गया था फ्लूगर की सारी पावर ये अब केली में आ चुकी थी अगली दिन केली जब अपने बाइसिकल पर काम कर रहा था तो उसके हाथ पर कट आ जाता है इसे तो खून आना चाहिए था पर केली ने खुद अपनी जग्म को अटोमेंटिक हील होता देखा वो समझ आता है कि कुछ उसके साथ अमेजिंग हो रहा है बर्निस अपनी नाइट शिप पर जा रही थी और उसे बहुत ही ज़रा टायड लग रहा था केली उसे जैसे ही हग करता है वैसे उसकी एनरजी बर्निस में भी आ गए उसे भी बहुत ही अमेजिंग लगने लग या था वो खुद कितना अमेजिंग फील कर रहा है यह बर्निस को बताने की कोशिश करता है और बर्निस को यह बाद नॉर्मल लगती है इसके बाद वो टाउन में आया और डॉम्निक और उसकी फ्रेंड से मिलता है डॉम्निक केली की एनरजी देखकर उसे कहती है तुम तब बहुत ही अलग लग रहे हो डॉम्निक ने खाए कि मैंने कल क्या हुआ था इसके बारे में सुना केली कहता है कि उस इंसिरन्ट के बाद कुछ न कुछ तो अमेजिंग होने वाला है अजानक से पीछे से रीड आता है वो फिर से केली को बुली करने लग गया वो जोर से केली के पेट में मारता है तो इस चोट डारेक्ली उसके ही पेट पर लग गए याने कि केली को कोई हर्ड करने की कुशिश करें तो खूद हर्ड हो जाता था रीड और भी ज़ाधा गुस्सा हो जाता है और केली के फेस पर पंच करता है तो इसकी चोट उसे खूद लग गए ये बात जब केली ने रेयलाइस की तो बहुत ही ज़ादा खुश हो क्या उसने कहा कि जब तुमारा मन करे तुम मुझे मार सकते हो रीड जल्दी से हाँ से भाग जाता है गर वापस आते वक केली ने एक जॉब की वैकेंसी देखी जहा हो जॉइन कर लेता है वाजरात बहुत ही खुश था सब कुछ चीज़े अपनी मदर को बताता है मदर के घर पर आने के बाद रीड अपने फादर को लेकर वहाँ पर आया हुआ था फादर का नाम में गस गस बर्निस को बताने की कोशिश करते है कि केली ने मेरे बेटे रीड को मारा बर्निस कहती कि हमेशा तुम्हारा बेटा मेरे बेटे को मारता रहता है गस कहता है कि मुझे इसके बारे में पता है पर आज जो वाग बहुत ही अजीब था बर्निस ने कहा कि अगर तुम्हारा बेटा मेरे बेटे को मारता है तुमने इसके लिए कुछ किया क्यों ने इस बात से वो बहुत ही ज़ादा अपसेट होगी और गस को घर से बाहर निकाल देती है केली फिर बर्निस को बताता है कि यही बात तुम्हें तुम्हें बताना चाहता था उसे पिंच करने के लिए कहता है बर्निस ने केली को पिंच किया तो इसका दर्द उसे ही महसुस हुआ इस बात को लेकर ये दोनों बहुत excited हो के केली अपनी life के साथ आगे क्या क्या कर सकता है इस सब की list बनाता है बर्निस कहती कि तुम्हें सब को चीज़े ट्राइ करनी चाहिए कि क्या actual में तुम fire से खेल सकते हो और भी क्या क्या तुम्हारी powers है केली फिर खुद को आग लगाने की कुशिश करता है पर उसे आग लगती ही नहीं ये दोनों मिलकर decide करते हैं कि किसी को भी इसके बारे में बताएंगे नहीं अगली दिन केली जब school में जाता है तो डॉम्निक का रवर बैंड उसके पास बढ़ा हुआ था वो डॉम्निक को देखकर imagine करने लग लगया कि उसके साथ वो intimate हो रहा है इस dream में डॉम्निक के साथ उसकी friend Sarah भी थी ये सब को जब वो feel कर रहा था तो डॉम्निक और सारा भी क्लास में ये सब चीज़े feel करती है एक्चुल में हुआ क्या ये दोनों समझ नहीं पाती पर केली यहां से भाग क्या रात में स्कूल के सारे friends मिलकर party कर रहे थे डॉम्निक का एक्स boyfriend निलसन आकर उसे उठा लेता है डॉमनिक ने खाग की मुझे अभी क्या भी नीचे उतारो उसे उतारने रहा था तो केली ने डॉम्निक को डिफेंड किया इस बात पर नेलसन गयता है तुम करोगे क्या वो फिरसे केली को मारने वाला था पर Gus ने यह सब देख लिया और उसे रोक लेता है Gus ने कहा कि तुम्हारे साथ जो भी चल रहा है इसके बारे में मैं फिगर आउट कर लूँगा और इसके बाद तुम्हें देखूंगा पार्टी खतम हो जाने के बाद केली अपने बाइक पर खर जा रहा था नेटसन और उसके फ्रेंड कार में थे तो इस बाद उनोटिस करते है उसे डराने के लिए कार उसके बहुत ही पास लेकर आते है उसे हरड करने की पूरी कोशिश कर रहे थे केली का अचानक से बैलन्स चला गया और वो गाड़ी की नीचे आ जाता है इसके opposite effect की वज़े से जो इनका फ्रेंड गाड़ी चला रहा था उसी की तुरंद वही पर डेथ हो जाती है केली भी खुन से लटपत था पर वो बहुत ही जल्दी हील कर जाता है पीछे से डॉमनिक और उसकी फ्रेंड भी आ गए जिस लड़के की डेथ हुए उसके फ्रेंड्स को पुलिस पुछते है कि हुआ क्या था तो कहते हैं केली रस्ते की बीच में से बाइसिकल चला रहा था वो जान बुचकर हमारा एक्सिडन करने की कुशिश कर रहा था शेरिफ इस बात को नहीं मान दे और इसके बाद हो केली के पास आया केली ने कहा क्यों लोग मुझे मारने की कुशिश कर रहे थे मेरे बाइसिकल से उटक रहा है और मैं रास्ते के दुसरी साइड उपर नीचे गिर गया था ये स्टोरी सबको बिलिवेबल थी सबको लगता है कि एक्सिडन्ट था तो इस वज़े से इस केस को क्लोस कर दिया जाता है इसके बाद हम रेडल को फ्ल्यूगर के ग्रेव के पास देखते है वहाँ पर जो पोधे पड़े हुए थे इस पर रेडल ने कुछ कर दिया स्कूल में सब लोग केली पर नज़र रग रहे थे निलसन की फ्रेड ने कहा कि हमें केली को जाने दिना चाहिए निलसन कहता है कि उसकी वज़े से हमारे फ्रेड की डेट होगी हम उसका बदला जरूर लेंगे आज केली और डॉमिनिक हैंगाउट कर रहे थे डॉमिनिक ने कहा कि एक नई मूवी आई है उसे वहाँ पर जाना था पर वो एक्सपेक्ट कर रहे थी कि केली उसे डेट के लिए पूछे केली बात समझ नहीं पाता पर लास्ट में उससे पूछ लेता है डॉमिनिक ने भी हा का, केली को हमेशा से उसे डेट पर लेकर जाना था, आज वो बहुत ही खुश था, रात में जब वो काम करा था, तो रेड एलक उसे मिला, रेड एल ने पूछा कि क्या तुम फ्लूगर को जानते थे, तो केली उसे सब कुछ बता देता है, रेड एलक नेलचन और उसके फ्रेंड घर पर नजर रख रहे थे, उन्हें लगा कि केली की मदर बाहर गई है, और केली अंदर अकेला है, उन्होंने उसके ट्रेलर का सपोर्ट अपनी गाड़ी से बान दिया, और गाड़ी को आगे खिचते, जिससे ट्रेलर नीचे गिर गया, नीचे केली वापस आया, तब तक बहुत जाधा देर हो चुकी थी, पूलीस को लगता है कि केली को भी बन आये थे, 身वजय से उस्यों हपिटल में डाल देते है, पर बाद में शेरीफ को पता चला कि केली को कुछ भी चोट नहीं आई, हपिडल में शेरीफ से मिलने के लिए इसका funeral देखते है केली को सहारा देने के लिए Dominic उसके पास आती है उसे किस करती है तो केली ने भी फिर से किस किया सब लोगों के चले जाने के बाद केली फ्लूगर के ग्रेव के पास आता है उसके उपर एक पता था जो उसने खा लिया इस वज़े से उल्टी आने लग जात रास्ते में शेरिफ केली से यह दिया कि तुम्हारा ट्रेलर जरा आउट आप बैलन्स हो गया था क्या उसमें कुछ प्रॉल्म था केली बात समझ नहीं पाता तब उसने रोड उपर नेशन और उसके फ्रेंड को नोटीस किया उसे पता चल गया कि यह सब उन्हों नहीं किय है वो फिर चलती गाड़ी से डारेगली खूच जाता है जहाँ पर फ्रेंड जा रहे थे उनको पीछा करने लगया सब फ्रेंड्स मिलकर रिवर के पास आते हैं उनका एक फ्रेंड जब सुमिंग कर रहा था तो उसे पत्थर मानने लग गया इनकी मस्ती केली देखता है उन केली बाहर निकला और उसने कहा कि अब और सिर्फ तुम तीन ही लोग पचे हो एक एक करकर में तुम सब को मार डालोंगा अब मैं किसे मारू केली को ढूंते हो शेरीफ वहाँ पर पहुच चुका था तो केली यहां से भाग जायता है कि बात में मैं तुमें देख लोंगा यह सब बात निलसन ने सब लोगों को बता दी थी तो इसके बारे में सारा डामनिक से बात कर दिया है डामनिक ने उसे कहा कि केली कभी भी किसी को मार नहीं सकता डामनिक ने खिड़के में कुछ आवाज सुना तो केली कहता है कि मेरे साथ चलो मैं तुमें सब कुछ एक्स् पइस कर देंगे विज़शी बात के लिए मांच जाताा इसके बाद अगले दीन जब के लास चल रहा था तो आजानक शे के ली वहाँ पर घुसाया उश्ब नेलसन के फ्रेंड का मज़ा होड़ाने लग जाताा उनका एक फ्रेंड केली को मारने वाला था पर नेलसन उसे रोक पटा देती हैं इसके बाद फ्ल्यैक करके ग्रेव के पास आया और वहांसे और पत्ते उन्हों उठा लिये, ये सब पत्ते पानी में डाल कर ये लिक्विड वोग गास कैन में भर देते हैं, सब लोग इतने डर गए थे तो घर से बाहर कोई भी निकल ने निवाला था, पर नेलसन के फादर ने का कि मुझे डरेंगे नहीं, कल हम प्रैक्टिस के लिए चलते हैं, इनके प् बात करने के लिए फिर से गस के पास पहुच जाता है, अचानक से वहाँ पर केली भी पहुच गया, उसके पास नेलसन का डिलिंग मशीन था, अगर वो नेलसन की चीजों से खुद को हट करता है, तो नेलसन हट होगा, उसने नेलसन को वार्निंग दी, कि अभी क्या भी हुआ था, इस सो केली को प्रेशर करने लगता है, केली की हलत इससे खराब होने लगके, मौके का फायदा उठा अगर गस ने शेरीफ की गन ले ली, केली जब रिकावर हो रहा था, तब ही उसने केली को शूट कर दिया, इसकी वज़े से एकी समय बर गस और निलसन ये दोन कर सकता हो, डॉमनिक केली केली भी फिर से नॉर्मल होना चाता था, इसके बाद हम देखते हैं कि रात में सब लोग रेड एल के पास आए, वो एक रिचुल परफॉर्म करता है, जिससे केली की पूरी पावर चली जाने वाली थी, केली को बहुत ही ज़ादा दर्ध होने डॉमनिक को भी गोली लग गई थी, डॉमनिक ने मरते मरते केली से कहा, तुम्हारी पावर किसी को भी मत देना, केली को बहुत बुरा लगता है, यह फ्लूगर की ग्रेव के पास ही थे, केली ने कहा कि अब मुझे यह सब नहीं चाहिए, उसने फ्लूगर का हाट निकाला और वो खाने लग गया, इस वज़े से उसकी डेथ होने लग जाती है, पर इससे भी हो हील करने लग गया था, शेरीफ यह देखकर उसके सर पर गोली मार कर उसे मार डालता है, शेरीफ ने रेडल से पूचा क्या तुम्हें पावर मिल चुकी है, रेडल कहता है कि नहीं मिल नेकसे माँ देखते है कि केली और डॉमनिक की जब डेड़ बॉर्डी लेका जा रहे थे, तो अचानक से डॉमनिक उठ जाती है, केली की पावर उसमें आ चुकी थी, अब वो सब लोगों का बदला लेकी है, और इसी मुवेंट पर मूवी एंड हो जाती है, एक न्यू कंस और आप अपने आपका खैल रखिया